मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु। मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु।
सबको जय यीशु की। भाइयों बहनों, aaj ki roti कार्यक्रम के द्वारा फिर एक बार ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज के दिन में प्रभु खास करके बच्चों को अपने पास बुलाते हैं, ये कहते हुए, बच्चों को मेरे पास आने दो, उन्हें मेरे पास आने से मत रोको। प्रभु चाहते हैं, लेकिन आज के परिवेश में हम देखते हैं पिछले दो साल से, जब से कोरोना महामारी ने हमारे देश में, पूरे विश्व भर में अटैक किया, तब से बच्चे प्रभु के पास आने में थोड़ा पीछे रह गए हैं। और जिनकी जिम्मेदारी है बच्चों को प्रभु के पास ले आने की, वो भी थोड़ा अपने कर्तव्यों को निभाने में पीछे हट गए हैं। इसलिए आज के दिन का प्रभु का संदेश हम सब सभी लोगों के लिए बहुत ही ठोस संदेश है कि हम सभी अपने जिम्मेदारियों को याद करें, उसको निभाएं, बच्चों को प्रभु के पास लेकर जाएं, जाने के लिए प्रेरित करें। ये आपका और मेरी जिम्मेदारी है, क्योंकि बच्चे जब तक प्रभु के पास नहीं जाएंगे तब तक वो जीवन जीने की कला नहीं सीख पाएंगे, डिग्रियां हासिल कर पाएंगे, डिप्लोमा हासिल कर पाएंगे, नौकरी हासिल कर पाएंगे, पैसे कमाएंगे, अमीर होंगे, लेकिन वो अमीरी में कैसे जीना है, पैसे को कैसे इस्तेमाल करना है, प्रभु के साथ कैसे जो जुड़े रहना है, इस जीवन के बाद अनंत जीवन के बारे में जानते हुए कैसे आगे बढ़ना है, ये बात नहीं जान पाएंगे। इसलिए प्रभु के पास बच्चों को लेकर आना, बच्चों को भेजना, आने के लिए उनको प्रेरित करना, ये हम सबों का दायित्व है, हम सबों का कर्तव्य है। इस संदेश को आज के दिन में हम सुने। सबसे पहले प्रभु का वचन हम सुने। संत मार्कुस के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय दस पद संख्या तेरह से सोलह तक। लोग ईसा के पास बच्चों को लाते थे जिससे वे उन पर हाथ रख दें, परंतु शिष्य लोगों को डांटते थे। ईसा यह देखकर बहुत अप्रसन्न हुए और उन्होंने कहा, बच्चों को मेरे पास आने दो, उन्हें मत रोको, क्योंकि ईश्वर का राज्य उन जैसे लोगों का है।
मैं तुमसे कहता हूं, जो छोटे बालक की तरह ईश्वर का राज्य ग्रहण नहीं करता वह उसमें प्रवेश नहीं करेगा। तब ईसा ने बच्चों को छाती से लगा लिया और उन पर हाथ रखकर आशीर्वाद प्रदान किया। प्रभु का सुसमाचार। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, हम लोगों ने आज के सुसमाचार के द्वारा सुना, लोग बच्चों को यीशु के पास लाते थे इस उद्देश्य से कि यीशु उन पर हाथ रख दें। इसके पीछे लॉजिक क्या है? यीशु बच्चों पर हाथ रख दे, इसके पीछे लॉजिक क्या है? ये बात जानना हम सबों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसके पीछे कारण यह है, प्रभु यीशु मसीह अपने हाथों को जोड़ते हुए अपने अब्बा पिता से प्रार्थना में समय बिताते थे और कलीसिया की परंपरा के अनुसार हम सबों को बताया गया, सिखाया गया, जो हाथ प्रार्थना में जुड़ते हैं वो हाथ ईश्वर की कृपा से, अनुग्रह से भर जाते हैं। और वो हाथ जब किसी के ऊपर रखते हुए आशीष दी जाती है, बच्चे आशीषों से भरपूर हो जाते हैं। ये प्रथा है, एक रिवाज है। इसलिए हम लोगों ने अपने बचपन में देखा और आज भी इस, इस बात को हम लोग प्रैक्टिस करते हैं अपने घरों में। कम से कम शाम के वक्त एक साथ सभी लोग बैठ के प्रार्थना करते हैं, माला विनती करते हैं, प्रभु का वचन सुनते हैं और अलग-अलग ज़रूरतों के लिए प्रार्थना करने के बाद बड़ों से हम लोग आशीर्वाद लेते हैं। हाथ जोड़ के हम जाते हैं, बड़ों से आशीर्वाद लेते हैं, बड़े आशीर्वाद देते हैं, हाथ रखते अपने माथे पर, सिर पर हाथ रखते हुए आशीर्वाद देते हैं। यही प्रथा थी यीशु के ज़माने में। इसलिए लोग बच्चों को यीशु के पास लाते थे और यीशु उन पर हाथ रखते थे। हाथ रखने से ही बच्चों को आशीर्वाद मिलता था। अब प्रभु के शिष्य बच्चों को प्रभु के पास लाने में रोकते हैं। शायद इसलिए रोकते हैं क्योंकि उस जमाने में बच्चों की ज्यादा भूमिका नहीं थी, कोई दायित्व नहीं था। इसलिए सोचा होगा ये बच्चे आएँगे तो बहुत सारा समय बर्बाद होगा, संभवतः ये वजह हो सकता है या और भी वजह हो सकता है, बच्चों का क्या काम प्रभु के पास आने में, ऐसा कुछ हो सकता है, इसलिए उन्होंने रोका। लेकिन प्रभु इस बात से अप्रसन्न हुए। बाइबल बताता है जब बच्चों को रोका गया प्रभु के पास आने से, प्रभु अप्रसन्न हुए और तुरंत प्रभु ने कहा, बच्चों को मेरे पास आने दो, उन्हें मेरे पास आने से मत रोको।
उन्हें मेरे पास आने दो, मेरे पास आने से मत रोको। और ये निमंत्रण, ये बात, ये आदेश हम सभी लोगों के लिए है भाइयों बहनों। आज के दिन में हम लोग बच्चों को बड़े सवेरे उठाते हैं, बेटा चलो स्कूल जाना है। स्कूल से वापस आया बच्चा, बेटा चाय पी लो, जब तैयार हो जाओ ट्यूशन में जाना है। ट्यूशन में भेजने के लिए हम सतर्क हैं, स्कूल भेजने के लिए सतर्क हैं, भेजना चाहिए। क्या चर्च भेजने के लिए, तालीम में भेजने के लिए क्या हम उतने ही सतर्क हैं? बहुत बार मैंने लोगों से पूछा, बच्चों को क्यों नहीं भेजा चर्च? फादर, इतवार का एक दिन मिलता है, थोड़ा आराम करने दो, पूरे हफ्ते भर में बिजी रहते हैं, पढ़ाई में, ट्यूशन में, बहुत कुछ होमवर्क है, बहुत कुछ काम है, इतवार को सोने दो। नहीं, प्रभु आप प्रसन्न होंगे अगर हम ऐसा करेंगे। प्रभु आप प्रसन्न होंगे। प्रभु चाहते हैं बच्चे प्रभु के पास आए, प्रभु उन पर हाथ रख दें, प्रभु आशीर्वाद दें, प्रभु उनको ब्लेस करें, प्रभु चाहते हैं। इसलिए बच्चों को प्रभु के पास आने से मत रोकें, उनको एनकरेज करें प्रभु के पास जाने के लिए। इस बात को समझाएं, बेटा या बेटी, पढ़ाई बहुत ही जरूरी है दुनिया में सफल होने के लिए, एक अच्छी नौकरी हासिल करने के लिए बहुत जरूरी है, लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी है प्रभु के पास जाना। प्रभु के पास जाने से जीवन जीने की कला हम सीखेंगे। प्रभु के पास जाने से इस जीवन में जीवन पाएंगे, इस जीवन के बाद भी वो अनंत जीवन हम पाएंगे। अनंत जीवन प्रभु के पास गए बगैर, प्रभु में विश्वास किए बगैर, प्रभु के साथ जुड़े बगैर नहीं मिल सकता। दुनिया की पढ़ाई दुनिया में सफल होने के लिए पर्याप्त है, लेकिन हमें हमारी जिंदगी दुनिया तक सीमित नहीं है। हमारी जिंदगी इस दुनिया में एक प्रिपरेशन है उस अनंत जीवन का, उस जिंदगी जीने के लिए प्रिपरेशन है। इसलिए प्रभु के पास जाना जरूरी है। इसलिए बच्चों को एनकरेज करें हर इतवार को तालीम में, प्रभु के ज्ञान हासिल करने में, प्रार्थना में शामिल होने के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करें, एनकरेज करें, आगे बढ़ाएं। ये माता-पिता की जिम्मेदारी है मुख्य रूप से। माता-पिता विवाह संस्कार ग्रहण करते वक्त इस बात का वादा करते हैं, ईश्वर के द्वारा पाए हुए बच्चों को वरदान समझ के पाए हुए बच्चों को ईश्वर के मूल्यों में, सिद्धांतों में आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी लेते हैं, उसको निभाएं। हम अपनी जिम्मेदारी से दूर ना भागें, दूर ना हटें। प्रभु आज के दिन में वचनों के द्वारा बातें करता है अपने शिष्यों के माध्यम से। जब शिष्यों ने रोका बच्चों को प्रभु के पास आने से, वो प्रभु नाराज हुए, अप्रसन्न हुए, और प्रभु ने कहा बच्चों को आने दो मेरे पास, उन्हें मत रोको। और जब बच्चे उन पर, उनके पास आए, मैं तुमसे कहता हूं, जो छोटे बालक की तरह ईश्वर का राज्य ग्रहण नहीं करता वह उसमें प्रवेश नहीं करेगा। तब ईसा ने बच्चों को छाती से लगा लिया और उन पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया। प्रभु का हाथ, प्रभु का आशीष का हाथ, अनुग्रह का हाथ, प्रभु की कृपा का हाथ बच्चों पर, हम सभी लोगों पर रहेगा। हमारे जीवन में कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई समस्या नहीं होगी। समस्या आ भी जाए, उसका समाधान बनके यीशु हमें वहां से बाहर निकाल देगा। यीशु का हाथ हमारे ऊपर होना जरूरी है। यीशु का हाथ हमारे बच्चों के ऊपर होना जरूरी है। यीशु का हाथ हर एक इंसान के ऊपर होना जरूरी है, क्योंकि यीशु का हाथ पवित्र हाथ, आशीषों से भरा हुआ हाथ, अनुग्रह से भरा हुआ हाथ, आशीर्वाद से भरा हुआ हाथ मुझ पर, आप पर, हम सभी लोगों पर, विशेष रूप से हम सभी हर एक बच्चों पर होना जरूरी है। इसलिए भाइयों बहनों, यीशु के पास आएं, बच्चों को यीशु के पास आने के लिए एनकरेज करें और उन्हें उस बात को सिखाएं। प्रभु की आशीष है तो सब कुछ है, प्रभु की आशीष नहीं है तो कुछ भी नहीं है। इसलिए प्रभु ने क्या कहा, जब तक मैं तुमसे कहता हूं, जो छोटे बालक की तरह ईश्वर का राज्य ग्रहण नहीं करता वह उसमें प्रवेश नहीं करेगा। यानी कि हमें छोटे बालक की तरह ईश्वर के राज्य को ग्रहण करना, छोटा बालक की तरह, यानी कि बच्चे दिल और मन के सच्चे होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं, उनके अंदर कपट नहीं होता, डोंग नहीं होता, दिखावा नहीं होता, जो कुछ भी ओरिजिनल है। अगर बच्चा रोता भी है, वो दिल खोल के रोता है, ओरिजिनलिटी वहां पर है। वो ये नहीं, ये नहीं देखता कि कौन क्या कहेगा, क्या, क्या सोचेगा, क्या बोलेगा, कुछ नहीं सोचता, दिल खोल के रोता है। हंसता है तो दिल खोल के हंसता है। कभी कभी बच्चे बातचीत करते हैं, वो ये नहीं देखते हैं दूसरे कौन क्या कहेगा, दिल खोल के जोर जोर से बात करते हैं। अगर कभी कभी लड़ाई भी हो जाती है, उसमें भी उनके अंदर ना कपट है, ना छल है, ना दिखावा है, ना बाहरी आडंबर है। बच्चे कभी टेंशन में नहीं रहते हैं, टेंशन में नहीं घूमते हैं। यानी कि इस प्रकार के सरल हृदय के, साफ सुथरे मन के, सरल भावनाओं के लोग होने की जरूरत है ईश्वर के राज्य के हकदार बनने के लिए। प्रभु यह कहता है, जब तक तुम इन छोटे बच्चों जैसा नहीं बनोगे, यानी कि किसी प्रकार का छल कपट ना हो, बाहरी दिखावा ना हो, आडंबर ना हो, जो कुछ भी हो ओरिजिनल हो। हम दिल खोल के पूरे साफ सुथरे मन से, भावनाओं से, पूरे दिल से, आत्मा से प्रभु के साथ जुड़े रहें और प्रभु हमें स्वर्ग राज्य के अधिकारी बनाएगा। इसलिए आज के दिन में प्रभु हम सबों को संदेश देता है बच्चों के माध्यम से, कि हम बच्चों जैसे सरल स्वभाव के बने, सीधे स्वभाव के बने, सच्चे स्वभाव के बने, ईमानदार बने, किसी प्रकार का दिखावा, कपट, आडंबर हमारे अंदर ना हो और इस प्रकार से हम प्रभु के अनुसरण हम करें। आज के दिन में हम लोग विशेष रूप से इस वक्त प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के जीवंत वचनों के लिए। जीवंत वचनों के द्वारा प्रभु आपने हम सबों को बताया है कि बच्चों को आपके पास आना कितना ज़रूरी है। साथ ही साथ हम सभी लोगों को बच्चों जैसे बनकर, बच्चों जैसे सीधा साधा सरल स्वभाव के बनकर रहना और जीना कितना ज़रूरी है स्वर्ग राज्य के अधिकारी बनने के लिए। हम आपको धन्यवाद देते हैं। प्यारे प्रभु जी, आपने हम सबों को बुलावा दिया है कि आपका हाथ हम पर हमेशा बना रहे, आशीष का हाथ। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं आपके पास आने के लिए और आपसे आशीर्वाद को प्राप्त करते अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए हम सबों को सिखाइए। प्रार्थना का वरदान हमें दीजिए। आपके पास आने की, आपके पास प्रार्थना में समय बिताने की वो भूख और प्यास हमें दीजिए, जिससे कि निरंतर प्रभु हम आपके पास आ सकें और आप हम सबों पर अपना हाथ रखते हुए आशीर्वाद दे सकें और आपका हाथ हम सबों पर रहेगा, हमें किसी बात की कमी नहीं होगी। प्यारे प्रभु जी, हम में से एक एक व्यक्ति को आशीष दे, बरकत दे। जितने भी लोग आज के दिन में आपको इस जीवंत वचनों को सुन रहे हैं, उन सबों को प्रभु आप अनुग्रह से भर दे। हर एक व्यक्ति पर प्रभु आपका आशीष का हाथ बना रहे। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।